साइन्स के जादुगर एसी वर्मा अब IIT पटना के साथ जुड़कर बिहार के शिक्षकों को विज्ञान का पाठ पढ़ा रहे हैं। विज्ञान को आसान तरीके से समझने और इस इस्तमाल करने के लिए ये क्लास एसी वर्मा ले रहे हैं। आप देख सकते हैं कि कैसे क्लास के अंदर विहार के माद्दे में कुछ विद्यालों के शिक्षकों को बारिक्या सिखा रहे हैं। विहार सरकार के पहल पर IIT कैंपस में ये ट्रेनिंग चल रही है। इस प्रोग्राम का नाम रेस्पेक्ट विहार दिया गया है। दरसल फिजिक्स के जटिल प्रश्णों को आसान कर ऐसी वर्मा बता देते हैं। साथी बच्चों को कैसे सरल तरीके से बताया जाए ये भी वो शिक्षकों को सिखा रहे हैं। आपको बता दे कि ये कारिक्टन मुख्यमंत्री नेदिश कुमार की पहल पर इस्टू किया गया। समारोह में जब मेरी और नेदिश जी हम लोगोंने मन्च साधा किया था। उस समय में जो उनसे बात्चित हुई उस एक बात्चित के आधार पर इतना बड़ा प्रोजेक्ट उन्होंने आईटी पटना को दिया है। ये बात दिखाता है कि यहां शिक्षा के प्रती वो कितने गंभीर हैं। और अगर कहीं से भी उनको मत लगता है कि उनके तंत्र को और एक गती मिल सकती है, उसकी गुणवत्ता में सुधार हो सकता है। तो उसके लिए बिहार सरकार ने एक कदम उठाया है। आम आभारी हैं बिहार सरकार के। इस ट्रेनिंग का मुख्योदेश सरल तरीके और आसान नुस्खों से फिजिक्स के चटल सवालों को समझना है। जिसके लिए बड़े बड़े प्रयोक्षाला की अवश्यक्ता होती है। जो कि अभी फिलाल कहीं भी चालू कंडिशन में या, कहीं उसका कंडिशन बहुत इसतिती खरावे, लेकिन यहां जो सिखाया जा रहा है। जो हम घरेलू जो हमारे पास इंस्टूमेंट्स हैं, जिसके कारण हम बहुत कुछ बहुत सरे स्प्रैक्टिकल हम क्लास में, वर्क कर्च में ही हम सिखा सकते हैं। जो हम घरेलू चीज से बच्चे को सिखा सकते हैं, वहीं चीज के ट्रेणिंग मुझे दी जा रही है। और हम चाहते हैं कि हमारे स्कूल के जो भी बहुत की ही नहीं, अन्य बहुत सारे विशयों हैं जिनका बहुत बढ़ा योगदान होता है बच्चे के जीवन में और उनके भविश्क, उज्जोल भविश्क के लिए। साइंस के जादुगर के जर्ये ये पहल काबिले तारीफ है। बिहार सरकार की इस पहल से बच्चों को फिजिक्स और मैत के कठीन सवालों को हल करने में सुविदा होगी। मनेर से मनोज कुमार सिंग की रिपोर्ट बिहार तक। मनेर से बच्चों के लिए ये एटारीज और में साइंस कॉमार के सुविदा है।